फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त shravan Goswami और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल shravan lecturer में। मैंने आप लोगों को दो रिएक्शंस एस्टरीकरण तथा एक और बताया है, उसका नाम है निर्जलीकरण। मैंने उसे बता दिया, वो आपके लिए इम्पोर्टेंट है फ्रेंड्स। ये आपको निर्जलीकरण तथा एस्टरीकरण याद रखना। अब ये मैं दूसरे इम्पोर्टेंट रिएक्शन के साथ आया हूँ जिसका नाम है ऑक्सीकरण अभिक्रिया। ऑक्सीकरण अभिक्रिया आपके लिए इम्पोर्टेंट है एंड ये जो रिएक्शन है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, तो इस रिएक्शन को भी याद रखने हैं। तो चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ ऑक्सीकरण अभिक्रिया किसे कहते हैं तथा उनके रिएक्शन कौन से हैं। तो देखिए बहुत ही ईजी है। देखिए ऑक्सीकरण अभिक्रिया ऐसी अभिक्रिया होती है, क्या याद रखना है, जैसे ऑक्सीकरण अभिक्रिया ऐसी अभिक्रिया होती है जिसमें ऑक्सीजन संयोग करता है। ऑक्सीजन जो होता है जुड़ जाता है, संयोग करता है। संयोग करना का अर्थ होता है जोड़ना, यानी कि जुड़ना। जैसे आप दो लोग संयोग करते हैं तो एक नया पदार्थ मिलता है, तो इसी प्रकार से यह ऑक्सीजन संयोग करता है। दहन करने पर कार्बन यौगिकों को सरलता से ऑक्सीकृत किया जा सकता है। जो दहन करने पर, दहन का अर्थ है जलाने पर, दहन का क्या अर्थ है, जलाने पर, जलाने पर या दहन करने पर कार्बन यौगिकों को सरलता से ऑक्सीकृत किया जा सकता है। ऑक्सीकरण अभिक्रिया में एथिल अल्कोहल को कार्बोक्सिलिक अम्ल में बदला जा सकता है। अब एथिल अल्कोहल मैंने क्यों कहा, क्योंकि रिएक्शन में आप देख सकते हैं C H three C H two O H, O H आपका ओ एच किसका प्रतीक मैंने बताया था अगले वीडियो में, अगर आप देखेंगे तो एल्कोहल का प्रतीक है एंड इसमें ऑक्सीजन संयोग करता है। आप देख सकते हैं ये वो संयोग करता है एंड हमें प्राप्त होता है क्या, अभी यहाँ नहीं प्राप्त होगा, ये आपका दो बार रिएक्शन होगा तब प्राप्त होगा। तो मैं फिर से आप लोगों को ये रिएक्शन अच्छी तरह से समझा देता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, जो C H three C H three C H two O H ये आपका है एल्कोहल। एल्कोहल में जब हम ऑक्सीजन संयोग करते हैं, ऑक्सीकरण में ऑक्सीजन संयोग करते हैं, यदि आपका हाइड्रोजनीकरण होता तो हाइड्रोजन संयोग करते। अब देखिए ये हमें क्या प्राप्त हुआ, अभी हमें देखिए एसिड एसिटिक अम्ल कहें या कार्बोक्सिलिक अम्ल नहीं प्राप्त हुआ। देखिए C H three C H O अभी प्राप्त हुआ। अब देखिए फ्रेंड्स, इसका आई यू पी ए सी नाम आपको नहीं पता होगा तो आपको आई यू पी ए सी नाम भी मैं पढ़ाऊंगा। प्लस एच टू ओ ये आपका जल है। अब मैं आप जो मुझे ये जो रिएक्शन प्राप्त हुआ, अब इसका दोबारा आपको रिएक्शन करना है। देखिए C H three C H O plus वो ऑक्सीजन जोड़ देना है। अब हमें क्या प्राप्त होगा, C H three C double O O H यानी कि कार्बोक्सिलिक अम्ल या एसिटिक अम्ल। देखिए मैंने बगल में लिख दिया है एसिड अम्ल, अम्ल हमें प्राप्त हो गया। तो फ्रेंड्स आ जाए कि परीक्षा में कि एथिल अल्कोहल से कार्बोक्सिलिक अम्ल कैसे प्राप्त करें, ये भी कई बार पूछा गया प्रश्न है। यदि आप विद्या उठाकर देख लें तो आपको पता चल जाएगा। तो चलिए मैं एक बार फिर से आपको ऑक्सीकरण समझा देता हूँ।
देखिए, ऑक्सीकरण अभिक्रिया ऐसी अभिक्रिया होती है जिसमें ऑक्सीजन संयोग करता है, ऑक्सीजन जुड़ जाता है। दहन करने पर कार्बन यौगिकों को सरलता से ऑक्सीकृत किया जा सकता है। ऑक्सीकरण अभिक्रिया में, अब ऑक्सीकरण अभिक्रिया में एथिल अल्कोहल को कार्बोक्सिलिक अम्ल में बदला जा सकता है। तो यहीं पर आपका ऑक्सीकरण अभिक्रिया है। एंड अब इसके रिएक्शन आप जान सकते हैं, ये आपका एल्कोहल समूह है। देखिए C H three C H two O H plus O and arrow का निशान C H three C double O C H O plus H two O. अब हम इसका जब दोबारा कराएंगे C H three C H O plus O, अब ये फिर से ऑक्सीजन जुड़ा, फिर से जितना बार कराते जाएंगे उतना बार ऑक्सीजन जुड़ता जाएगा, फिर हमें एसिड प्राप्त हो जाता है C H three C H C double O H. तो फ्रेंड्स ये था आपका क्या, ऑक्सीकरण अभिक्रिया। तो ऑक्सीकरण अभिक्रिया मेरी आशा आपको समझ में आ गया होगा और अगला वीडियो मैं और रिएक्शन के साथ आऊँगा और अच्छे अच्छे रिएक्शन में बताऊंगा, सो डेट आप केमिस्ट्री में 20 पूर्णांक में 20 नंबर अचीव कर सकें। तो thanks for watching my video. मेरा वीडियो समझ में आए तो like share and subscribe अवश्य करें।